तो हेलो दोस्तो आज मैं आप लिए लेक्षा है हुए काफी इंट्रस्टिंग गेम ये गेम दोस्तो कहिला गया था मिकाईल ताल और रफाईल वगानियान के बीच में ये गेम दोस्तो 1973 दूबना में खेला गया था तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते है और अगर और अभी तक आपने मेरे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो at first आप मेरे इस वीडियो को बीना स्किप करके पूरा देख लेजिए फिर आप डिसेट करना कि आप मेरे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करेंगे या नहीं तो चलिए बीना किसी देडी के स्टार्ट करते है आज के वीडियो को तो वाइट पिसे साथ खेल रहे है मिखाइल ताल और उनके ओपनेंटर रफाइल वागानियन जो कि ब्लैक पिसे साथ खेल रहे है तो मिखाइल ताल ने ओपन किया विद ईफूर ईशिक्स दीफॉर दीफाइफ नाइट टू डीटू तो सब लोग आ उसके बाद एफ कैप्टिज और लूँ उसके बाद इफ कैप्टिज आप वाइव उसके बाद डीकैप्टिज न इफ और नाइट टू थी फाईफॉर दोस्तों यह सनाइट टूसीमू ऊब्विस्टेक में इस पूशेट इस पोशिचन से दूसवश्यव टूब नहीं केला गया था तो इस पूजिशन से रफाईल वगानीयन ने दिये थे N-C5 उसके बाद मिखायल टाल ने दिये थे N-C5 उसके बाद Bishop D-7 उसके बाद Bishop C6 मुव के बाद इस Bishop को दूज्सतों Bishop से नहीं लिए जा सकता अगर यहां पर से Black सबस्च देता Knight Bishop बिशब कप्चाजन दो इसलिए यह मूव तो नहीं के लगा सकता तो इनिसे अफ कैलकूलेशन को देखते हुए यहां पर से रफाइल वगानियन ने दिये थे बिशब के लिशाइन दिये थे क्विश अगर यहां पर से सपोस्ट और भी कुछ मूव खेला जाता सब्सक्राइब के बाद किंग टू दी एट उसके बाद सिंप्ली कुइन टू एट का रूप चला जाता तो इसी वज़ा से इस पोजिशन पे रफाइल वगान यान ने रिजाइन दे दिया था और एक कमाल का उसो विक्ट्री रहा मिखाहिल ताल के लिए तो मैं उमीद करता हूँ दोस्तो आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इस वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिएगा और आप से जितना हो सके इस वी